हेलो गाइस, नमस्ते, welcome back to magical hand. Friends, आज के वीडियो में हम बनाने वाले हैं फॉर डीआईवाई, जिसमें हम यूज़ करेंगे बेकार कतरन, पुराने जो कपड़े होते हैं वो हमें ऐसा लगता है हम इसे गरीब को भी नहीं दे सकते, ऐसे जो कपड़े हैं उसका यूज़ करके हम घर के लिए कुछ खास यूज़फुल चीज़ बनाएंगे। तो होप करती हूँ आज के सारे आइडियाज़ आपको बहुत ही अच्छे लगेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और हाँ, आपको कौन सा डीआईवाई अच्छा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना।
तो मैंने यहाँ पे ले लिया है पुरानी कुर्ती का कपड़ा जो बहुत ही टाइट थी और बहुत बार पहन चुकी थी। तो यहाँ पे दो स्क्वायर पीस मैंने लिए हैं सेवनटीन बाय सेवनटीन इंचज़ के। अब इसे हमें कैसे फोल्ड कर लेना है और इस तरीके से कॉर्न का शेप दे दीजिए। देखिए अच्छे से सलवेटे निकाल के आपको करना है, आप चाहे तो यहाँ पे प्रेस भी कर सकते हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे, कॉर्नर से एट इंचज़ पे मार्किंग करेंगे। तो ये सर्कल हम कट कर रहे हैं, तो आप यहाँ पे जितना भी आपको बड़ा कट करना है सर्कल उस हिसाब से कर सकते हैं। ये कुर्ती छोटी थी उसकी वजह से मैंने इतना सर्कल कट किया है। अब देखिए मैंने इसमें फोम डाला, ओल्ड कुर्ती का कपड़ा डाल के क्विल्ट किया है और एक सर्कल में हमने डाला है राइस बैग। इसे सेंटर से हम कट करेंगे और यहाँ पे हम एक जिप को अटैच करेंगे। देखिए यहाँ पे राइस बैग डालने का ज-, क्यों ज़रूरत, वो थोड़ा सख्त रहेगा और ऊपर का पार्ट हमें सॉफ्ट बनाना है। यहाँ पे हमने जिप अटैच किया। अब हम प्रेस स्टिच करेंगे और इसी मेथड से हमें सामने का जो पार्ट है उसे भी स्टिच करके टॉप स्टिच कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमने जिप को अटैच कर लिया है और स्टिच भी कर लिया है। अब जिप के अंदर हमने रनर डाल दिया और ये जो राउंड है उसी का नाप लेके आपको एक बॉर्डर रेडी करना है और बॉर्डर में भी हमने राइस बैग अटैच किया है। इसका नाप nine by forty six inches है। तो ये जो हम अटैच करेंगे इसे, तो कैसे अटैच करना है, तो देखिए पहले सर्कल को लीजिए। पहले हम फोम वाला जो हमारा सर्कल है वहाँ पे आपके पास जो भी अवेलेबल है लेस जो आपको अच्छी लगती है वो इस तरीके से अटैच करनी है पूरे राउंड में। ये देखिए हमने अटैच कर ली। उसके बाद ये बॉर्डर इसके ऊपर रखना है, थोड़ी सी जगह छोड़ते हुए आपको स्टिच करना है पूरे राउंड में। अगर आपका बॉर्डर एक्स्ट्रा है तो कट कर लीजिएगा और पूरे नाप से हो रहा है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप वहाँ पे जोड़ कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पे हमारा पूरा हो रहा है, एक्स्ट्रा नहीं है, तो हम यहाँ पे इसे दोनों को जोड़ लेंगे। जोड़ने के बाद आपको क्या करना है, ये जो खुला पार्ट है उसे पैक कर लीजिए। पैक करने के बाद बारी क्या आती है, अगर आपको लॉन्ड्री बैग बनानी है तो आप ऊपर से फोल्ड कर सकती हैं, नहीं तो ये सर्कल को आप यहाँ पे अटैच कर लीजिए तो ये आपका बनकर रेडी है। अब आप इसे सीधा कर लीजिए। अब आपके पास जो भी जैसे सर्दियों के बहुत सारे कपड़े हैं तो सर्दियों के कपड़े इसमें स्टोर कर सकते हैं। एक्स्ट्रा जो कपड़े हैं, शॉल है, चादर है, तो वो इसके अंदर आप स्टोर कर सकती हैं। बच्चों के खिलौने भी स्टोर कर सकते हैं। तो मैंने बहुत सारे ओल्ड क्लोथ थे जिसे इसके अंदर भर दिया है। तो ये देखिए, ये हमारा ऑर्गेनाइज़र रेडी है, फ्लोर सोफ़ा हमारा रेडी है। देखिए कितना इसके ऊपर बैठ के हम एंजॉय कर सकते हैं और हमारे एक्स्ट्रा कपड़े भी स्टोर हो जाएंगे। अब हम बढ़ते हैं सेकंड आइडिया की ओर। तो यहाँ पे सलवार का जो कपड़ा बचा हुआ था उसी के टुकड़े को मैंने लिया है। बैक साइड में मैंने उसी का अस्तर डाल दिया है। नाप है seven point five by seven point five inches. अब मैंने इसी से थोड़ा कॉन्ट्रास्ट कलर के और दो सेम नाप से कपड़े कट कर लिए हैं। कतरन के जो बचे हुए थे उसे हमें ऐसे जोड़ लेना है। देखिए पहले यहाँ पे स्टिच करना है, दोनों पार्ट जुड़ जाए, उसके बाद आप यहाँ पे जोड़ दीजिए। तो इसे जोड़ने के बाद एक हमारा स्क्वायर पीस रेडी होगा 15 बाय 15 इंचेस का। यहाँ पे आप कोई भी बचे हुए कपड़े में से बना सकते हैं, ज़रूरी नहीं है सलवार का कपड़ा। अब देखिए मैंने इससे 20 इंचेस का प्लेन कपड़ा लिया है, सलवार का ही है। तो 20 इंचेस इसकी लंबाई है, चौड़ाई है 15 इंचेस। अब हम इसे कट कर लेंगे। तो ये जो हमारा पीस था 15 बाय 15 इंचेस का था, उसी से हमने 5 इंचेस बड़ा रखा है। यहाँ पे हम सेंटर से कट करके दोनों साइड से आपको फोल्ड कर लेना है। देखिए ये फोल्ड हो चुका है दोनों। अब आप क्या करेंगे, यहाँ पे इसे रखिए और इसके ऊपर देखिए कुछ इस तरीके से ये पार्ट रखना है और फिर दूसरा पार्ट रखना है और फिर यहाँ से लेके यहाँ तक स्टिच करना है। तो यहाँ पे एक प्यारा सा डिज़ाइनर हमारा पिलो कवर रेडी हो जाएगा और हम इसके अंदर पिलो डाल देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो जो पिलो हम यूज़ कर रहे हैं वो वेस्ट कतरन में से ही बना है, लेकिन बहुत ही सॉफ्ट है। तो आप ये आइडिया भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए कितना प्यारा लुक आ रहा है, बहुत ही सुंदर लग रहा है। यहाँ पे आपके पास जो भी अवेलेबल है वो कपड़ा ले सकते हैं। अब मैंने ये बचे हुए टुकड़े को लिया है, सेंटर में फोम डाला है और इसका नाप है टेन बाय टेन इंचेस। इसमें हम कर लेंगे क्विल्ट, उसके बाद हम इसका शेप देंगे सर्कल। क्विल्ट हमारे रेडी हैं। अब हम इसे सर्कल शेप दे देंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने इसे इस तरीके से फोल्ड करके कट कर लिया है और ये सर्कल बनकर रेडी है। अब हमने क्रॉस में कट की हुई पाइपिंग लेनी है। यहाँ पे ऐसे फोल्ड करते हुए पूरे राउंड में आपको अटैच कर लेनी है। कुछ इस तरीके से आप नाप ले लीजिए और फिर कट लगा लीजिए यहाँ से। कट लगाने के बाद हमने इसे अटैच कर लिया है पूरे राउंड में, दोनों सर्कल में। अब इसे ऊपर की ओर फोल्ड करेंगे। तो ऐसे आपको ऊपर की ओर फोल्ड करना है और स्टिच करते हुए इसे रेडी कर लेना है। तो ये हमारा सिंपल सा आइडिया है जिसे आप रोटी रुमाल की तरह यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको ऐसे नहीं यूज़ करना है तो जो कढ़ाई होती है, कुकर होता है, घर में चीज़ होती है, उसके नीचे भी आप इसे रख के यूज़ कर सकती हैं। आपकी मर्ज़ी है जैसे करना है। उसके बाद मैंने ये स्लीव्स के बचा हुआ कपड़ा लिया है, उसके साथ मैंने राइस बैग जोड़ ली है और इसका नाप है एट बाय एट इंचज़। सबसे पहले हम यहाँ से लेके यहाँ तक स्टिच कर लेंगे। स्टिच करने के बाद हम यहाँ पे करेंगे कवर सिलाई। आप कोई भी कपड़ा ले सकते हैं। अगर आपको कवर सिलाई नहीं करनी है, ऐसे ही छोड़ना है तो ऐसे भी छोड़ सकते हैं, लेकिन कवर सिलाई करने से फिनिशिंग अच्छी आएगी। तो ये पूरा हमने राउंड में स्टिच करके कवर सिलाई की। अब हम यहाँ पे देखिए टू बाय टू इंचज़ का मार्किंग करेंगे और यहाँ पे कॉर्नर को ऐसे दबाएंगे और टू इंचज़ पे यहाँ पे मार्किंग करनी है और सीधी सी स्टिच करनी है। उसी तरीके से सामने की साइड स्टिच करें। देखिए अब हम इसे सीधा कर लेंगे तो एक सिंपल सा बॉक्स बनकर रेडी हो जाएगा। आप इसके अंदर पेन रख सकते हैं, रेडी होने का सामान रख सकते हैं, टिश्यू पेपर रख सकते हैं या फिर चम्मच भी रख सकते हैं। तो चारों आइडिया आपको कैसे लगी मुझे ज़रूर से बताना। चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय भारत।